हे गाइस वेलकम बैक नीव लॉग तो अभी मैं जीम जाने के लिए रेडी हो रही हूँ और यहाँ पर मेरा थोड़ा चैन खराब हो गया था उसको मैं बना रही थी फिर बना ली उसके बाद गाइस मैं फट फट तयार हो रही हूँ क्योंकि टाइम भी हो गया था और मेरा ट सूटी बनाके जाना पड़ता है और यहां पर मैं सब कुछ देख रही हूँ कि सब ठीक है कि अरुस दिर में वही वाला केरिंग ली थी वही वाला है तो मैं अभी चेक कर रही हूँ इदर पंका चालो था तो पंका भी बंद कर दी और देख रही हूँ कि कुछ-कुछ और तो नहीं है करके तो फिर मैं सब कुछ चेक करने के बाद अभी फाइनली मैं निकलूंगी जीम के लिए क्योंकि काफी जादा टाइम हो गया था अभी मैं अपना स्कार्फ डूंड रही हूँ क्योंकि स्कार्फ मैं बाहर फोल्ड करके रख दी थी और अंदर रखी भी नहीं थी तो फाइनली गाइस मैं घर से अभी बाहर निकल रही हूँ और निकलने के बाद अभी डारेक्ट जाओंगी जीम अभी मैं यहां बाहर का नजारा दिखाती हूँ वाओ किता अच्छा मौसम किया हुआ है आज और बाहर में ही मैं स्कूटी रख दी थी क्योंकि मैं दुकान गई हुई थी ना तो फिर यहीं पे रख दी थी बाहर में तो फाइनली मैं जीम पहुँच गई गाइस बहुत मुस्किलों से जीम पहुची हूँ क्योंकि बीच रास्ते में बहुत सारे गाये लोग होते हैं तो बीच बीच में रहते हैं तो यहां का लाइड भी आफ है सीडी में अभी मैं उपर जारी हूँ तो फैनली जीम भी पहुच गई हूँ जीम पहुचने के बाद फिर मैं अंदर गई अंदर जाने के बाद काउंटर के नीचे अपना समान रखने के लिए देखने हूँ तो यहां पे समान पूरा बिखरा हुआ था तो फिर उसको भी मैं जल्दी जल्दी सापसफाई कर ली उसके बाद काउंटर में मैं थोड़ा रिष्ट कर रही थी अभी फिर धीरे धीरे करके लोग आ गया है जीम में तो गल्स लोगों को यहां पे वर्काउट करवा रहे थे यहां पे होलड रखने के लिवा रहे थे एक मिनिट तक अँरे ग्रल्स लोगों देखें सब लोग को एंचे धा है और दीरे करके तइम भी हो गया और यहां पे सब होलड की विया है यहां पे फिर वर्काउट करवा रहे थे क्योंकि जुम्बा के बाद थोड़ा सा रेष्ट करती हूँ तो मैं यहां पर बैठके बैठी हुई थी तो भाईया सबको वर्काउट बता रहे थे गाई सीशी तरीके से आज का व्लॉग कम्लीट होता है बाई-बाई